नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देखो Berger paints industry share में हमें लगातार गिरावट देखने को मिली है। इसलिए आज के वीडियो में मैं करूंगा Berger paints share का technical analysis और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम डिस्कस करेंगे कि हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो seven hundred seventy four point six zero rupees का लेवल, मतलब ये वाला लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखो पहले भी इस शेयर ने इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया था। और दोस्तों यहाँ पर स्टॉक मार्केट में जो भी प्रीवियस रेजिस्टेंस रहता है और अगर कोई भी शेयर उसका ब्रेकआउट दे देता है तो वो रेजिस्टेंस उस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करने लगता है। तो यहाँ पर आप देखो ये लेवल एक प्रीवियस रेजिस्टेंस था, पर अब ये लेवल इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी आज के ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर सेवन सेवेंटी फोर या फिर सेवन सेवेंटी रुपीज़ तक का ये जो पूरा जोन है, ये जोन एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा Berger paints के लिए। अगर बात आती है रेजिस्टेंस की, तो दोस्तों यहाँ पर दो इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स है। जो सबसे पहला रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है एट हंड्रेड रुपीज़ का लेवल, मतलब ये वाला लेवल। अब दोस्तों यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट क्यों है? यहाँ पर दोस्तों पहले हम लोग ने डिस्कस किया ये प्रीवियस रेजिस्टेंस एक सपोर्ट बन गया, पर दोस्तों यहाँ पर आप देखो ये लेवल इस शेयर के लिए पहले एक सपोर्ट का काम करता था, पर अब ये शेयर इस सपोर्ट के नीचे आ गया है, तो यही लेवल अब इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी चार पांच बार ये शेयर लगातार इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। तो दोस्तों अगर मंडे के ट्रेडिंग सेशन में या फिर नेक्स्ट वीक में ये शेयर इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे देता है तो हमें इस शेयर में एक ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल सकता है। उसके बाद का जो अगला रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है एट थर्टी टू रुपीज़ का लेवल। आइए अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स इस शेयर में हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को लगा चुका हूँ। अगर बात आती है इस शेयर में एम ए सी डी इंडिकेटर की, तो आप देखो कि एम ए सी डी इंडिकेटर में यहाँ पर लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं। तो एम ए सी डी यहाँ पर अभी हमें बहुत ज़्यादा बेरिश दिखाई दे रहा है और हमें सेल का सिग्नल कर रहा है। अगर बात आती है आर एस आई की, तो आर एस आई आ गया है ओवर सोल्ड जोन के नज़दीक में। आप देखो कि आर एस आई में भी हमें लगातार डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। तो हम कह सकते हैं कि दोनों टेक्निकल इंडिकेटर बहुत ज़्यादा वीक दिखाई दे रहे हैं।
पर दोस्तों यहाँ पर अच्छी बात यह है कि आर एस आई अभी ओवरसोल्ड जोन के नज़दीक आ गया है। पहले भी दोस्तों जब ये शेयर इस जोन के नज़दीक आया था, आप देख सकते हो यहाँ पर, उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी और अभी भी आप देखो ये शेयर इस लेवल पर आ गया है आर एस आई के हिसाब से। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे लगता है इस शेयर में यहाँ से बाइंग आ सकती है। तो दोस्तों अगर आपको इस शेयर में खरीदारी करनी है तो आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर अपना आठ सौ का रेजिस्टेंस ब्रेक करता है। उसके बाद दोस्तों इस शेयर में जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा एट थर्टी टू रुपीज़ का लेवल। दूसरा टारगेट रहेगा एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल शॉर्ट टर्म में। अगर ये शेयर एट सेवेंटी फाइव के ऊपर जाता है तो उसके बाद ये शेयर शॉर्ट टर्म में नाइन फिफ्टी तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकते हैं। ये तो हो गई तेज़ी की बात। अगर दोस्तों यहाँ पर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो इस शेयर में हमें गिरावट देखने को मिलेगी। अगर ये शेयर सेवन सेवेंटी फोर का सपोर्ट तोड़ के एक डाउनसाइड मूवमेंट दिखाता है तो भयंकर गिरावट आ सकती है। इसलिए आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो दोस्तों यहाँ पर आप सेवन सेवेंटी रुपीज़ का स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस पे लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।